नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल पे। इस वृक्ष को पहचान रहे हैं, इसे अरंड बोलते हैं, रेण भी बोलते हैं। ये भारतवर्ष के प्रत्येक शहर में पाया जाता है। इसकी खेती भी होती है, इसका तेल भी निकलता है। ये विष युक्त होता है, इसमें न्यूरोटॉक्सिन नाम का सूक्ष्म शहर जहर पाया जाता है। ये दिखा रहे हैं, ये देखिए, आप लोग अच्छे तरीके देख लीजिए, फिर इसका उपाय बताते हैं। ये देख रहे हैं ना, चारों तरफ लगा हुआ है। अब आपको ये देखिए, ये कोई साधारण चीज़ नहीं है, बहुत ही अद्भुत चीज़ है ये। ठीक है, पत्ते वत्ते देख रहे कैसे हैं। अब ये इसका क्या प्रयोग है, ध्यान से सुनना, और इस प्रयोग को जब आप करेंगे तो खुशी से उछल पड़ेंगे कि इतनी आसानी से, इतनी सरलता से, इतना अच्छा रिजल्ट देने वाला प्रयोग हर कोई नहीं देता है। क्योंकि आपका वक्त बर्बाद करना, समय बर्बाद करना और लोगों का काम होगा, हमारे चैनल का नहीं। हम चाहते हैं कि आप अगर कोई प्रयोग करें, सही तरीके से करें, उसका सही रिजल्ट लीजिए, ताकि आपके हृदय में मेरा और मेरे चैनल के प्रति आस्था बढ़े। तो बगैर देरी किए हम बताते हैं ये कौन सा उपाय है। क्योंकि आज हम जंगल जंगलों की तरफ नहीं कह सकते, ये थोड़ी सी रिहाइश एरिया, कॉलोनी एरिया यहाँ हमको दिखा तो वीडियो बना रहा हूँ। मित्रों, दीपावली के एक दिन पहले कोई अरंड का वृक्ष दिखिए, उस पर लाल धागा बांधकर एक रुपए का सिक्का और पांच सुपारी रखकर चले आना, बोलना मैं तुम्हें कल लेने आऊँगा, रात को मेरे साथ चलकर मेरा काम करना। अब दिवाली की रात को जब सूर्य अस्त के बाद दीपक जलते हैं, उसी समय आपको जाना है उस वृक्ष के पास जिसको रात को निमंत्रण दे के आए थे अगले दिन, पिछले दिन। अब क्या करना है, उसको प्रणाम करिए, उस पर एक लोटा, एक कलश जल डालना, सिंदूर का टीका लगाना। उसके बाद उस पेड़ को, छोटा पेड़ देखना, उस पेड़ की कोई भी एक डाल अपने उल्टे हाथ यानी लेफ्ट हैंड से झटके से तोड़ना, और जब टूट जाएगी तो उस डाल को आपकी चुप्पे चाप वहाँ से उठाना। उठाने के बाद रात को जहाँ लोग गांव में या शहरों में देखिए इकट्ठा तीन रास्ते नहीं मिल जाते हैं, तीन रास्ते, उसको कपूर रखकर, या ज़्यादा कपूर लगेगा, पचास से साठ ग्राम कपूर थोड़ी दूर दूर पे रखिएगा। इस लकड़ी को जो आप लाए छोटा छोटा टुकड़ा करके उसी कपूर के ऊपर रख के जला देना। जब आप जलाएंगे तो उसके चारों तरफ गोल गोल कच्चे दूध की धार, वो चाहे भैंस का हो गाय का हो, गाय का हो ऑल द बेस्ट, वो धार दे देना है और चले आना है। अगले दिन सूर्योदय से पहले आपको अर्ली मॉर्निंग उठना है और जाके प्रणाम करके बाएं हाथ यानी उल्टे हाथ से जितनी राख मिलेगी एक बार में उठा लेना, दूसरा मत हाथ लगाना, एक बार में जितनी राख मिले उठा लाना। अब ये राख मामूली राख नहीं है। जब भी आपसे किसी को काम निकलवाना हो, ये थोड़ी देर के लिए मोहन करता है, सम्मोहन करता है, किसी से जाना है, काम लगाना निकलवाना है, तो आप अपने दहने हाथ की अनामिका उंगली, अनामिका किसे कहते हैं? जो हाथ के सबसे छोटी उंगली होती है, जिसे कानी कनिष्ठिका भी बोलते हैं, सबसे छोटी उंगली के बगल वाली को अनामिका बोलते हैं। इसमें उस आ, राख का थोड़ा सा टच कर लें, यानी हाथ अनामिका उंगली में राख को लगा लें, और ये राख किसी बहाने उस व्यक्ति के हाथ मिलाते हुए, पाँव छूते हुए या बॉडी को स्पर्श करते हुए किसी तरीके उस व्यक्ति को या महिला को लगा देंगे तो आपका जिस काम के लिए, वो चाहे ऑफिसर का काम हो, आपका राजकीय काम हो, शासकीय काम हो या किसी प्रकार का, वो आपका कार्य हो जाएगा। अब किसी प्रकार में आप अन्यथा मत सोचिएगा, नहीं तो वहाँ हो सकता मार खा जाए। हंस रहे हैं आप, ध्यान रखिएगा। ये सिर्फ जो व्यक्ति बार बार जाने पे आपका काम टाल मटोल कर रहा, नहीं दे रहा है, कोई काम नहीं कर रहा है, बहुत होते नहीं कि ऑफिसर लोग आपको बहुत दौड़ाते हैं, राजा प्रजा के बीच का ये सिस्टम होता है। आप इसको लगाकर मत्थे पर अगर आपकी पेशी पड़ रही मुकदमा में तब भी जा सकते हैं। बहुत अद्भुत प्रयोग है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और पसंद आई तो आप जय श्री राम जरूर लिखें, अपने माता पिता की सेवा करें। और इस बार दीपावली में आओ हम सब मिलकर एक अच्छा काम करते हैं, किसी ऐसे गरीब के जिसका कोई सहारा नहीं हो, उसके यहाँ मिठाई, कुछ खिलौने, कुछ पटाखे, कुछ पकवान, कुछ वस्त्र, आओ हम सब मिलकर उस घर में दीपावली का दीपावली का ये उत्सव मनाएं और खुशियाँ बांटें। किसी गरीब, किसी असहाय के चेहरे पर अगर आप मुस्कान दे देते हैं तो वही सबसे बड़ा धर्म है, वही सबसे बड़ी सेवा है, वही सबसे बड़ा कर्तव्य कर्तव्य है।
और मैं जानता हूँ कि मेरी तबीयत सही नहीं, फिर भी मैं वीडियो बना रहा हूँ। मुझे फीवर है और बहुत ज़्यादा फीवर है, आवाज़ से आपको लग रहा होगा, लेकिन आपका ये प्यार है कि मैं वीडियो बना रहा हूँ। चूँकि अवसर बार बार नहीं आता, एक साल फिर इंतज़ार करने के बाद कहीं अवसर आएगा तो तबीयत तो लगी रहेगी, लेकिन ये अवसर आपके हाथों से मैं जाने यानी खोना नहीं चाहता हूँ। आपके हाथों से ये प्रयोग करा के आपको लाभ दिलाना चाहता हूँ। जय श्री राम, हर हर महादेव।